हमने सविता तक किया था, तो आज करेंगे हम देव, देवता। दिवु क्रीड़ा विजिगीषा व्यवहार द्विति स्तुति मोद मद स्वप्न कांति गतिषु। अब ये बड़े मजेदार बात है, ये जो देव शब्द है वो दिव धातु से बना है। संस्कृत में तो हर शब्द किसी ना किसी रूट से ही बनते हैं। तो जो दिव धातु है वो मल्टी मीनिंग वाला धातु है। उस देव नॉर्मली देव दानात् वा द्योतनात् वा दीपनात्, अर्थात जो जो ब्राइटन करता है दूसरों को, या जो खुद लुमिनियस है या देता है, ये बेसिक मीनिंग। पर जब आप संस्कृत में जो धातु की जो चार्ट है उसमें देखेंगे तो अलग-अलग क्लास में, ग्रुप में दीप शब्द मिलता है अलग-अलग मीनिंग में, और उसकी जो फॉर्मेट है वो भी अलग-अलग है। तो इनमें से कोई भी एक शब्द हो तो देव बनेगा। इवन देव का अर्थ जुआरी भी होता है, क्योंकि दिव धातु एक है जिसका अर्थ होता है जुआ खेलना, गैम्बलिंग करना। तो आप समझ पा रहे हैं क्या, कहाँ हम आम लोग या आम स्कॉलर गलतियां करते हैं। ऐसा शब्द जिसका अर्थ गैम्बलर भी हो सकता है, साइन करने वाला भी हो सकता है, अट्रैक्टिव भी हो सकता है, गिवर भी हो सकता है, और, और 8-10 हो सकते हैं। उस देव शब्द सुनते ही हम सिर्फ स्वर्ग की देवता भगवान समझने बैठ जाते हैं। यही चीज है जो हमें समझने की जरूरत है। Satyarth Prakash में स्वामी जी फर्स्ट चैप्टर में बताना चाहते हैं कि तुम हर शब्द को अब एक रूढ़ी अर्थ में ले जाते हो फिक्स्ड मीनिंग के साथ, और 5000, 8000, 10,000 साल पहले लिखे उस बुक के आज के 2023 या 1920 की जो उसकी मीनिंग है उसके हिसाब से अर्थ करने लग जाते हो। आपको वो कॉन्टेक्स्ट देखना जरूरी है। तो देखिए देव, देव शब्द किन किन धातुओं से बनता है और उनके क्या क्या मीनिंग होते हैं। तो पहला है दिव धातु क्रीड़ा, क्रीड़ा मतलब खेलना। फिर है विजिगीषा, जीतने की इच्छा रखने वाले को भी देवता कहते हैं, खेलने वाले को भी देव कहते हैं। व्यवहार, जहां गिव एंड टेक होता है उसको भी व्यवहार कहते हैं। द्वितीय प्रकाश करने वाला, स्तुति प्रेजिंग, स्तुति किसी की गुणगान करना, मोद डिलाइट आनंद, मद अहंकार, स्वप्न सोना स्लीपिंग, कांति ट्रैक्शन, और, और ट्रैक्शन से अट्रैक्शन भी ले सकते हैं, और डिजायरेबल जिसको चाहा जाता है, गति मूवमेंट।
इतने सारे अर्थों में देव धातु यूज होता है। तो स्वामी जी ने उसकी व्याख्या करते हैं। जब आप परमात्मा का अर्थ करो तो बाकी बहुत सारे चीजों के अर्थ में आएगा। इसीलिए आप देखते हैं जो हमारे तैत्तिरीय Upanishad में आता है, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव। माँ भी देवता है, आचार्य भी देवता है, है ना, पिता भी देवता है, अतिथि भी देवता है, गुरु भी देवता है। और इसके अलावा भी हम देखते हैं पेड़ पौधे, पानी, हवा, <clears throat> इनको भी हम देवता कहते हैं। राजाओं को भी देवता कहा जाता है संस्कृत लिटरेचर में। जैसे यहाँ वो होता है ना अंग्रेजी में योर हाइनेस, है ना, मी लॉर्ड, तो संस्कृत में जो नॉर्मली राजाओं को जब डायरेक्ट कोई बात करता है एड्रेस करके, जैसे अंग्रेजी में आप योर हाइनेस वगैरह बोलते हैं, तो वो कहते हैं देव। महाराज नहीं, महाराज तो हिंदी में बोला जाता है, राजा महाराजा। तो संस्कृत में पुराने लिटरेचर में जो मिलता है, जब सबॉर्डिनेट या कोई प्रजा जब राजा से डायरेक्टली बात करता है, वो उनको एड्रेस करता है देव। तो देव वहां राजा के लिए कहा गया <laughs> है ना। और जड़ों में भी जो इंसेंटिएंट चीजें हैं उनको भी हम देवता कहते हैं। ऐसे Upanishad ओं में और बहुत सारे जगह ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है। पंच महाभूत जो है, फाइव बेसिक एलिमेंट्स, उनको भी हम देवता कहते हैं। यो दिव्यति क्रीडति सदेवः, ये दिव धातु है जिसका अर्थ है खेलना। अगर ये परमात्मा के अर्थ में करो तो जो अपने स्वरूप में आनंद से आप ही क्रीड़ा करे अथवा किसी के सहाय के बिना क्रीड़ावत सहज स्वभाव से सब जगत को बनाता, वो परमात्मा हो सकता है। अगर इसी दिव्य दिव धातु दिव्यति क्रीडति अर्थ में कहीं देव शब्द परमात्मा के अर्थ में यूज हुआ हो तो उसका अर्थ होगा वो परमात्मा जो आनंद, जो स्व में वो सेल्फ एंजॉयर है, उसी को उसी अर्थ में यूज हुआ होगा। देव शब्द अगर विजिगीषा, जीतने की इच्छा रखने वाला, विजिगीषते स देवः, जो सबको जीत लेता है और जो खुद अजेय इनविंसिबल होता है, उसको कोई जीत नहीं सकता, उसको भी देव कह सकते हैं, वो भी परमात्मा हो सकता है, वैसे कोई राजा भी हो सकता है। व्यवहारयति स देव, व्यवहार का अर्थ अच्छा ये इंटरेस्टिंग, जो जो कोर्ट में जो चलता है ना प्रोसीजर, इसको संस्कृत में क्या कहते हैं पता है?
व्यवहार। अब आम आदमी से बोलो व्यवहार तो वो कहेगा व्यवहार मतलब कंडक्ट, बिहेवियर। और संस्कृत में व्यवहार आम भाषा में भी संस्कृत में बिहेवियर है, पर व्यवहार शब्द एक टर्मिनोलॉजी के यूज होता है राजनीति शास्त्र में संस्कृत में। किसके लिए? केस के लिए। जैसे मनुस्मृति में बहुत बड़ा चैप्टर है राजनीति एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, तो पूरा का पूरा चैप्टर है व्यवहार से रिलेटेड। व्यवहार मतलब कोर्ट में आ, कैसे जज होना चाहिए, विटनेस की क्या क्या सिम्टम डेफिनेशन है, कौन सा एविडेंस क्या सही क्या गलत होना चाहिए, किस क्राइम के लिए क्या सजा मिलना चाहिए, वो पूरे चैप्टर का नाम व्यवहार चैप्टर है। इसी तरह चाणक्य के अर्थशास्त्र में भी, महाभारत के भी बहुत बड़ा पार्ट है जो एडमिनिस्ट्रेशन और अपना पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, उसमें भी व्यवहार नीति आती है। व्यवहार नीति मतलब punishment, case discussion, evidence, witness, इससे रिलेटेड चीजें, इसको व्यवहार कहते हैं। तो जो न्याय प्रक्रिया है, process of giving the justice, उसी को व्यवहार कहा जाता है। ये ध्यान रखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग है। मतलब जो जस्टिस देने का जो प्रोसेस है वो पूरे प्रोसेस को व्यवहार में लाया जाता है। उसमें जज है, विटनेस है, वकील है, क्रिमिनल है, उसकी जो डिबेट है, आर्गुमेंट है, विटनेस है, एविडेंस है, वो सबको व्यवहार का। तो देव शब्द से व्यवहार भी हुआ, मतलब जो जज होगा, जो डिसीजन देता है, जस्टिस है, उसको भी देव कहा जा सकता है। क्या कह रहे हैं? व्यवहारयति सदेव, जो न्याय और अन्याय रूपक व्यवहारों को जानने हारा उपदेष्टा। न्याय अन्याय समझ गए, what is just, what is unjust, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, क्या सही है गलत है, इस तरह के व्यवहार को जो ठीक ठीक जानता है या उपदेश करता है उसको उसको भी देव कहा सकते हैं। और संस्कृत में जो जस्टिस है उनको भी देव शब्द से एड्रेस किया जाता है। अगला है द्वितीय। द्वितीय मतलब चमक, प्रकाश। यश चराचरम जगत द्योतयति, जो सब चर अचर अर्थात जो सेंटिएंट या इनसेंटिएंट, जड़ चेतन सबका प्रकाशक है, लुमिनियस है, उसको देव कह सकते हैं। तो देव शब्द में यहाँ देव शब्द का अर्थ जो सूरज है, जो प्लैनेट्स है, सॉरी जो नक्षत्र होते हैं, आपकी आग है, आग अग्नि, जो आपकी लाइट जलते हैं, ये भी सब देव ही हैं। क्यों? ये द्योतयंती, ब्राइटन करते हैं, प्रकाशित करते हैं। परमात्मा भी होगा, है ना। जो जो चीजें जिसमें फिट बैठेगा वो हो सकता है, और एक चीज पचासों लोगों चीजों में फिट बैठ सकता है। इसी तरह देव शब्द स्तुति अर्थ में भी, स्तुति मतलब गुणगान करना, किसी को प्रेज करना, या स्तूयते सदेव, जिसकी स्तुति की जाती है, मतलब a person who is worthy to be praised, जो तारीफ करने लायक है या जिसकी तारीफ की जाती है, उसको भी देव कहते हैं। मोद, मोद मतलब आनंद ना, मोदयति ना, मोदते मोदेते मोदन्ते, बी डिलाइटेड। तो परमात्मा को भी मोद कहा जा सकता है क्योंकि आनंद स्वरूप है। मीठा मोदक होता है, कोई भी मीठा हो वो मोदक है, क्यों? वो डिलाइटफुल है, उसे खुशी मिलती है। और आ, अगर आप Upanishad वगैरह देखेंगे, वो जो हमारे प्रोजेनी है बच्चे, उनको भी मोद मोद कहा जाता है। क्यों? They are also sources of our delight, खुशी के कारण वो भी बनते हैं। तो जो जो खुशी के कारण होंगे वो सब मोद होंगे। तो परमात्मा भी मोद है क्योंकि इज एम्बॉडीमेंट ऑफ ब्लिस, आनंद का वो पूरा का पूरा खजाना है वो। देव शब्द का दूसरा अर्थ क्या दिया? मद। यो माद्यति स देवः, शोक से दूर रहने से भी मद होता है। ये मोद अलग है, मद अलग है, है ना। मद, एक मद का ये भी अर्थ है, जो ईगो आता है, अहंकार आता है, उसको भी मद कहते हैं, है ना। मदोन्मत कि वो इंसेन है अपने एरोगेंसी में, बहुत पावर आना आ जाने पर वो मदोन्मत्त हो गया। He just become mad because of his arrogance, तो उसको कहते हैं मदोन्मत्त। तो मद एरोगेंस को भी कहते हैं। पर मद यहाँ दिया माद्यति। माद्यति का अर्थ जो खुशी है ना, ये खुशी को ऐसे समझिए, जो सेंसुअल प्लेजर है, जो शराब है, अल्कोहल है, इसको संस्कृत में क्या कहते हैं? मद्य। जो आपके अंदर थोड़ा मद लाए, थोड़ी सी आ, क्या कहेंगे, खुशी लाए, पर वो खुशी जिसमें आप झूम जाओ। <laughs> धातु है मद, हाँ, खुशी, खुशी के बहुत सारे लेवल होते हैं, उसी से मद्य भी बना, उसी से मदिरा भी बना।
हम्म।
है ना। और उसी से बना मदिरालय, जिसको आजकल आप कहते हैं बार। जैसे ये वेदर के लिए लोग करते हैं ना, देखो इस साल बहुत ज्यादा ठंड लग रहा है, इस साल बहुत गर्मी लग रही है, ये जैसे एक पैटर्न होता है। इसी तरह लोग कहेंगे देखो आजकल बच्चे सब बिगड़ गए हैं, आजकल सोसाइटी देखो कितना बिगड़ गया है, आजकल देखो दुनिया कैसे बिगड़ गया है। ये सिर्फ कहने की होती है, कुछ नहीं बिगड़ा, कुछ नहीं सही है। मतलब ठीक है, टेक्नोलॉजिकली हम एडवांस्ड हो गए, जो ह्यूमन बिहेवियर है ना वो कभी नहीं चेंज होता। वो वो तीन हजार साल पहले भी बार और नाइट क्लब होते थे, आज भी होते थे। बस आप संस्कृत में वो नाम होते थे, आप संस्कृत में सुनते ही आपको लगता है कोई धर्म की बात होगी। <laughs> अंग्रेजी में सुनते ही आपको लगता है ये कोई बिगड़ा हुआ चीज होगा। <laughs> अच्छे बुरे, बहुत अच्छे बहुत बुरे हमेशा से रहे हैं। एडिक्शन हमेशा से रहा है, नशा हमेशा से रहा है, एक्सप्लो मैनिपुलेशन हमेशा से रहा है, कभी कम रहा कभी ज्यादा रहा। और ये जो कभी कम कभी ज्यादा, ये भी ये भी टाइम और प्लेस के हिसाब से हो सकता है। 2000 साल पहले जो बुराई हो वो किसी दूसरे, किसी ज्योग्राफिकल एरिया में पहले ज्यादा था, दूसरे में कम था, आज वो हो सकता है चेंज हो गया हो। जैसे जैसे आप कहेंगे आज से 500-800 साल पहले या 1000, 1200, 1500, 2000 साल पहले यूरोप बहुत ज्यादा सुपरस्टिशन, बहुत ज्यादा वायलेंस, वो जो लेडीज को सप्रेस करना बहुत ज्यादा भयंकर रूप से था। अब वो ज्यादा दूर नहीं, इवन 300-400 साल पहले, इवन सेवेंटीथ सेवनटीन्थ एटीन्थ सेंचुरी में यूरोप में जितने महिलाओं को डायन के नाम पर, विच के नाम पर जलाया गया, मारा गया, गरम लोहे दबाए गए, बीच चौराहे पर, मतलब <coughs> रोड के बीच में पब्लिक के सामने उनको टॉर्चर करके मारा जाता था, उनके नंबर्स मिलियंस में होते हैं, मिलियंस में। अरे ज्यादा नहीं, सेवनटीन्थ एटीन सेंचुरी की बात। तो उस समय बुराई वहां थी, हमारे यहाँ इतनी नहीं थी। फिर अब यूरोप अपने आप को कहता है जी हम तो अच्छे हैं, हम आपको हम आपको सिखाएंगे क्या सही है क्या गलत है।
तो एक पर्टिकुलर टाइम में कोई देश खराब होता है, किसी देश में अच्छा होता है, या किसी देश में एक पर्टिकुलर टाइम में खराबी थी, उसके उससे पहले अच्छी थी। तो जो इविल से या गुड और बैड ये टाइम के हिसाब से, प्लेस के हिसाब से बदलते रहते हैं। पर कोई भी आप ये नहीं कह सकते कि आजकल ज्यादा खराब हो गया है, पहले बहुत अच्छा था, ऐसा बिल्कुल नहीं। और मुझे तो कभी नहीं लगता जी कि आजकल खराब है और पहले बहुत अच्छे थे, ऐसा कभी नहीं हुआ। चलिए आगे चलते हैं। तो मद शब्द, तो मद शब्द खुशी है, पर वो खुशी थोड़ा सेंसुअल प्लेजर को ज्यादा डिनोट करता है, पर उसकी रूट मीनिंग तो खुशी है। तो यो माद्यति स देव, जो खुश रहता है, शोक से दूर रहता है, जो ग्रीफ से मतलब जिसको कोई शोक दुख नहीं होता है वो देव है, या जो दूसरों को दुख से दूर रखता है वो देव है। यह स्वापयति सदेव, तो दिव धातु स्वप्नार्थ में भी यूज हुआ, सोना या सुलाना। तो जो भी सोता है या जो सुलाता है वो देव है। अगर इसका देव का अर्थ हम परमात्मा करें तो यहाँ सुलाने का क्या अर्थ होगा? जो प्रलय समय में अव्यक्त में सब जीवों को सुलाता है। तो बात समझ में, जब स्टेट ऑफ डिसोल्यूशन होता है तब क्या होता है? वो प्राणी हो, मतलब लाइफ हो या जो नॉन लाइफ है, वो सब डॉर्मेंट स्टेज में जाते हैं। तो उसी को कहते हैं कि परमात्मा सुलाता है, मतलब प्रलय स्थिति में हर किसी को, वो आत्मा हो अनात्मा हो, जीव हो जड़ हो चेतन हो, मतलब सेंटिएंट हो इनसेंटिएंट हो, लाइफ हो लाइफलेस हो, सब डॉर्मेंट स्टेज में चले जाते हैं। यह कामयते, अच्छा देव शब्द का अर्थ कांति भी है, और कांति की एक्चुअल मीनिंग होता है जो अट्रैक्ट करे, अट्रैक्टिव। यह कामयते काम्यते या कामना करना, इच्छा करना, टू डिजायर। सो जो डिजायरेबल है उसको कांत कहते हैं, और फेमिनिन में कांता और कांति, अभी मैं बताऊंगा। यह कामयते काम्यते वा सदैव, जिसको हर कोई चाहता है, a person who is desired by everyone, उसी को कहते हैं कांत या देव। और परमात्मा भी कांत है, क्योंकि जितने भी ज्ञानी लोग हैं उनके द्वारा वो डिजायरेबल है।
यो गच्छति गम्यते वा अगति शब्द है। गति मतलब तो जाना, जो जाता है या दूसरों के द्वारा जाना जाया जाता है। और गति शब्द जो मोशन है उसका अर्थ पाना भी होता है, टू गेट, जो दूसरों के द्वारा पाया जाता है यानी रियलाइज पर्सन के द्वारा, उसको भी देव कहते हैं। तो देव के इतने सारे अर्थ हैं और जहां जिस अर्थ में आ, बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से ठीक लगे वही अर्थ करना चाहिए। और अगर कहीं परमात्मा के अर्थ में भी करना है तो आपको देख लेना है कि वो परमात्मा के अर्थ के लिए वो अप्रोप्रिएट है कि नहीं है, उसकी जो कॉन्टेक्स्ट है, जो मीनिंग है, अगर वो कॉन्टेक्स्ट में समझ में आता है कि हाँ नहीं ये परमात्मा के लिए हो सकता है तो जरूर करिए, पर अंधाधुंध ब्लाइंडली किसी भी शब्द का अर्थ कुछ ना करो। अगला शब्द है कुबेर। कुबेर आप जानते हैं, कुबेर पुराणों में कुबेर किसको कहते हैं? जो धन का देवता है, तो कुबेर अच्छा नहीं, <clears throat> पर वेद में अगर कुबेर आए तो क्या अर्थ करेंगे? तो कुब धातु है जिसका अर्थ होता है टू कवर, ढकना। तो जिस जो ढक लेता है, जो एनवलप कर देता है सबको, उसको कुबेर कहेंगे। यह सर्वम कुंभति स्वव्याप्त्या अच्छादयति स कुबेरो जगदीश्वर। जो अपनी शक्ति से, और उसकी क्या शक्ति है? परवेसिवनेस, अपनी परवेसिवनेस के कारण हर किसी के अंदर समाया हुआ है, फैला हुआ है, वो कुबेर कहलाएगा। तो वहां परमेश्वर का अर्थ होगा, पर जरूरी नहीं कि कुबेर का अर्थ परमेश्वर ही हो। कुबी धातु आच्छादक है, जो भी ढकता है वो कुबेर हो सकता है। आकाश को भी कुबेर कह सकते हैं, जो भी ढक्कन है उसको भी कुबेर कह सकते हैं, कुछ भी कुबेर हो सकता है।
हम्म।
पर अगर कहीं कुबेर शब्द के साथ परमात्मा के बाकी गुण वगैरह मिलते हैं तो डेफिनेटली कुबेर का अर्थ आप परमात्मा भी करेंगे। इसी तरह पृथ्वी, अब पृथ्वी आप कहेंगे जी पृथ्वी तो धरती है, अर्थ है, और हम जो पंच तत्वों में भी जो पृथ्वी, आपस, तेज, वायु, आकाश, उसको भी हम जो ट्रांसलेट करते हैं तो हम कहते हैं देखो अर्थ, वाटर, फायर, एयर। अब अगर सामने वाला ठीक से नहीं समझा और अगर आप पृथ्वी के अर्थ आपने या पृथ्वी जल वगैरह का ट्रांसलेट आप कर दे तो अर्थ, एयर, फायर, तो देखिए कितनी स्टुपिडिटी है। अर्थ कैसे कोई भूत बन सकता है, पंचमहाभूत मतलब बेसिक एलिमेंट्स कैसे बन सकता है? पर क्योंकि हम पुराने शब्दों को ठीक ठीक नहीं समझते हैं तो रूढ़ अर्थ में अर्थ बना देते हैं, धरती बना देते हैं पृथ्वी का अर्थ।
चलिए पंच महाभूत को ही ठीक से समझ देखे ना, तो जो यूनिवर्स है वो पांच एलिमेंट से बनते हैं, यूनिवर्स के हर चीज। और वो पांच तरह के एलिमेंट क्यों माना जाता है? क्योंकि हम संसार में जितने भी मटेरियल चीजें देखते हैं उसमें पांच फॉर्म्स दिखते हैं। सॉलिड, जो सॉलिडिटी है वो उसी को हम पृथ्वी कहते हैं। तो पृथ्वी तत्व मतलब जो सॉलिड फॉर्म में हो, अर्थ प्लानेट नहीं। जल तत्व मतलब जो लिक्विड फॉर्म में हो। तो पृथ्वी तत्व में कौन आता है? आपके शरीर की जो फ्लेश है, जो बोन है, जो स्किन है, है ना, ये सब चीजें जो भी सॉलिड फॉर्म में है या सेमी सॉलिड फॉर्म में, वो सब पृथ्वी है। <clears throat> पहाड़ पृथ्वी है, ईंट पृथ्वी तत्व ज्यादा है उसमें। जल तत्व क्या है? जो लिक्विडिटी हो, वो लिक्विड जरूरी नहीं कि वाटर हो, कोई भी चीज जो लिक्विड फॉर्म में ऑयल है उसको आप किस तत्, किस तत्व में काउंट करेंगे? ऑयल को जल तत्व में काउंट करेंगे, पर वाटर अर्थ लेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा ना। तो जो लिक्विड फॉर्म में होते हैं। फिर वायु, वायु मतलब सिर्फ एयर नहीं, हाँ, मतलब जो भी गैस फॉर्म में होते हैं, आपके ऑक्सीजन है, कार्बो है, मतलब जितने तरह की और जो विंड है, जो भी है ना उस तरह के अर्थ में होते हैं, वो सब वायु अर्थ में। अग्नि, एनर्जी के जितने भी फॉर्म है, लाइटनिंग भी अग्नि है, आपकी जो गाड़ी चलती है जिस एनर्जी से वो भी अग्नि तत्व है, आपकी खाना जो डाइजेस्ट होता है पेट के अंदर वो भी अग्नि है, जो हवन में आग जलता है वो भी अग्नि है, तो सूरज भी अग्नि है। तो जो एनर्जी के जो डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं वो सब अग्नि है। और जो आकाश है, स्काई नहीं है, ईथर है, जो वैक्यूम है, जो जो स्पेस है उसको कहते हैं। तो इवन पंच महाभूतों में भी हम जब इसको ट्रांसलेट करते हैं, इवन आप अर्थ वाटर फायर बोलें तो इसको एक्सप्लेन जरूर करें कि ये अर्थ वाटर फायर का क्या टर, हम इसको टर्मिनोलॉजी के रूप में यूज करते हैं, न कि डायरेक्ट ट्रांसलेशन अर्थ वाटर इस तरह के प्लानेट और पीने का पानी इस अर्थ में नहीं होता है। तो हमें केयरफुल होना जरूरी है जब हम समझते हैं या समझाते हैं। अब देखते हैं पृथ्वी शब्द की लिटरेरी मीनिंग क्या है। <clears throat> लिटरेरी मीनिंग है पृथ धातु है, पृथु विस्तारे, तो पृथु विस्तारे मतलब जो कोई फैलता है, स्प्रेड करता है, या जिसमें जिसमें स्प्रेड होने की पोटेंशियल है, वो सब पृथ्वी तत्व होंगे। जैसे यहां कहा, यह पार्थति सर्वं जगत विस्तृणाति तस्मात् स पृथ्वी। जो खुद फैल जाता है, विस्तार होता है, या जो दूसरों को फैलाता है, जो जो पूरे एक्सटेंसिव वर्ल्ड को अनफोल्ड करता है, ये परमात्मा के अर्थ। निरुक्त में, निरुक्त एक शास्त्र है जो व्याकरण की तरह, ग्रामर की तरह ही है, पर एक डिफरेंट टाइप के आप जो शब्दों को अर्थ निकालता है। तो उसमें पृथ्वी की बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट है, वहां बड़ा इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशन है। तो उसमें तो यास्क ने लिखा, भाई पृथ्वी शब्द, पृथ्वी शब्द बना पृथु धातु, जिसका अर्थ होता है एक्सटेंड होना या फैलना। तो पूर्व पक्ष ने पूछा, जो क्वेश्चन पूछने वाले ने, कि पृथ्वी बनने के बाद उसकी नाम पृथ्वी पड़ी। पहले धरती बनी, फिर लोग आए, लोगों में भाषा आई, भाषा आने के बाद उसको पृथ्वी बोला गया। तो उसको कैसे पता चला कि ये धरती फैली हुई है, तभी उसका नाम दिया पृथ्वी? क्या वो देखने गया था कि धरती जब, पृथ्वी जब फैल रही थी? तो यास्क कहते हैं, जरूरी नहीं कि कोई चीज आपके पहले से बन जाए और आपने देखा ना हो तो आप उसको जान नहीं सकते हो, आप इन्फर कर सकते हो, है ना। दूसरे चीजों को देख के आप इन्फरेंस के थ्रू जान सकते हो। ये बड़ा खूबसूरत डिबेट है। तो पृथ्वी को पृथ्वी इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये फैली हुई है।
हम्म।
तो जो भी एक्सटेंटिव होता है, जिस जो भी स्प्रेड करता है, उसे पृथ्वी हो सकता है। परमात्मा को भी पृथ्वी शब्द से कहा जा सकता है क्योंकि वो संसार को अनफोल्ड किया, फैलाया। ये जो यूनिवर्स फैला, स्प्रेड हुआ, उसको परमात्मा ने फैलाया। That's how परमात्मा भी पृथ्वी हो सकता है। अब देखिए, अब आप पानी पीते हैं, पानी को जल कहते हैं। संस्कृत में भी आप जल शब्द कितना यूज करते हैं, और जल शब्द से आप समझते हैं कोई लिक्विड चीज की बात हो रही होगी। नहीं, ये देखिए जल कितनी इंटरेस्टिंग है। जल का <laughs> जल जो धातु से बना है उसका रियल मीनिंग होता है टू स्मैश।
जो जो स्मैशर है, जो स्मैश करता है, घातनी जो तोड़ता है, ब्रेक करता है, उसी को जल कहते हैं।
हाँ।
पर ये जल जो स्मैश करने के अर्थ वाला कैसे पानी के अर्थ में यूज हुआ? अच्छा, बाय the way, पानी का संस्कृत में जल सिर्फ नहीं होता, और संस्कृत में जल शब्द पानी के अर्थ में बहुत कम यूज होता है। वो तो यही है ना, हम हर चीज को रूढ़ी बना, रूढ़ी समझते हैं, एक फिक्स्ड कर देते हैं। पानी के लिए तो संस्कृत में कम से कम पचासों शब्द हैं। नीरम, तोयम, जलम, है ना, तीर्थम, पानीयम, जलम, आपह, जो आप मंत्र में पढ़ते हैं, शन्नो देवीरभिष्टये आपो भवन्तु पीतये, ये पानी मेरे मेरी शांति के लिए बने। तो बहुत सारे शब्द पानी के लिए, उनमें से एक शब्द है जल। ये सिनोनिमस क्यों बनते हैं? एक शब्द का एक अर्थ होता है, जैसे जल शब्द का हुआ स्मैश करने वाला, या जो जो भी स्मैश से रिलेटेड चीजें होती, तो जो जो चीजें कहीं किसी ना किसी रूप में स्मैशिंग नेचर का हो या स्मैश करने वाला हो या खुद स्मैश होता हो, वो जल हो सकते हैं। हो सकता है जल में, पानी में कोई ऐसी नेचर हो जो स्मैश वाला हो, तो उसको जल कहते हैं। पर जल अकेला पानी का नाम नहीं है। पानी के लिए तो हजारों पचासों शब्द हैं, उनमें से एक जल है। जैसे पृथ्वी जो अर्थ है, उसके लिए अकेले पृथ्वी शब्द नहीं है, वो दर्जनों शब्द हैं, और दर्जनों शब्द अलग अलग मीनिंग देते हैं। जो मीनिंग जहां फिट बैठता है वो सब उसमें आ जाएंगे। और ऐसा नहीं कि आप कहेंगे ये तो सुनने लगता है कि संस्कृत में सब चीजें कंफ्यूज है, नहीं, हर लैंग्वेज में यही है। आप अंग्रेजी का कोई शब्द उठाइए, डिक्शनरी देखिए, कोई भी अंग्रेजी के शब्द उठाइए, डिक्शनरी देखिए, उसमें आधे दर्जन अर्थ निकलेंगे। पर जब आप उसकी ओरिजिन पर जाते हैं कि वो शुरू में किस लैंग्वेज, किस रूट से बना है, उसकी क्या, कभी कभी आप जाते होंगे, इवन गूगल भी करेंगे, है ना, या जो पहले डिक्शनरी बुक्स होते थे, बुक्स पर में भी, उसमें भी आप देखेंगे, उसमें लिखा होता है ओरिजिन ग्रीक, ओरिजिन लैटिन है, ओरिजिन फ्रेंच है, रूट वर्ड ये है, आ, इसके ये ये उसमें कम से कम आधे दर्जन किसी किसी वर्ड के तो कम से कम बीस पच्चीस अर्थ अंग्रेजी में भी होता। लैंग्वेज इसी तरह का होता है। हमारा प्रॉब्लम क्या है, जब आप डे टू डे लाइफ में बातचीत करते हो, उसकी वर्ड, उसकी वोकाबुलरी अलग होती है। जब आप लिटरेचर पढ़ते हो तो लिटरेचर पढ़ते समय आपको वो किस एरा में लिखा गया, उस एरा में उस शब्द का क्या अर्थ में यूज होता था, उसकी रूट वर्ड क्या है, ये जानना जरूरी है। किसी भी लैंग्वेज में, इट्स नॉट ओनली संस्कृत, कोई भी लिटरेचर 200-300 साल पुराना हो जाए उसमें इंटरप्रिटेशन की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, क्योंकि वर्ड की मीनिंग 100-200 साल में चेंज हो जाता है। लोग अभी के मीनिंग से अर्थ देखने लगते हैं, फिर विद्वान लोग अपनी अपनी तरह से काम करते हैं। तो ये ध्यान रखिए, इट्स नॉट ओनली संस्कृत का ये कोई प्रॉब्लम है, ये हर लैंग्वेज की प्रॉब्लम है, हर लिटरेचर की प्रॉब्लम है। और जो जितना पुराना होगा उसकी इंटरप्रिटेशन में उतनी वेराइटी आती जाएगी। क्यों आएगी समझ लीजिए। सपोज एक बुक, सपोज हम वेद को लेते हैं, चलिए वेद को छोड़िए Upanishad लेते हैं, दस हजार साल पहले लिखा गया सपोज, तो दस हजार साल पहले एक वर्ड की मीनिंग जो था नौ हजार साल में वही नहीं मिलेगा, हजार साल की डिफरेंस है।
हम्म।
आठ हजार साल के पहले और किसी सेंस में यूज हुआ होगा, दो हजार साल पहले, तीन हजार साल पहले, पांच सौ साल पहले, दो सौ साल पहले, पचास साल पहले भी शब्द के अर्थ बदल जाते हैं। तो ये ये हमें ध्यान रखने की बहुत बहुत जरूरत है।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।